नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आप सभी ने कुछ ऐसे नंबर्स देखे होंगे जिनमें दशमलव के बाद सभी अंकों पर बार लगा होता है या दशमलव के बाद कुछ अंकों पर बार नहीं लगा होता है और कुछ अंकों पर बार लगा होता है। प्यारे साथियों, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे दशमलव आवर्त यानी कि आवर्त दशमलव पर आधारित प्रश्न, जिसको हम कहते हैं recurring decimal. मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले यहाँ पर चर्चा करना आवश्यक है कि भाई आवर्त दशमलव आखिरकार है क्या और इसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ashoka the exam guru पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त Vijay Maurya. तो प्यारे साथियों, बहुत ही आसान तरीके से हम इस कंसेप्ट को सीखेंगे, इस टॉपिक को सीखेंगे और मैं आपको बता दूं ये बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है और इसमें एक प्रश्न पूछे जाना लग गया है आजकल। जैसा कि आप देखेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ये प्रश्न पूछा गया था। बहुत आसान है और आसानी समझ सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि भाई आवर्त दशमलव आखिरकार है क्या। मेरे प्यारे साथियों, जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, तीन से डिवाइड किया, आपने सौ को भाग किया तो तीन तिया कितना हो जा रहा है, नौ। भाई यहाँ पर एक बचा और जीरो, फिर तीन तिया कितना, नौ। अब यहाँ पर एक बच रहा है और पॉइंट लगाएंगे और जीरो बढ़ाएंगे, फिर तीन तिया नौ, फिर आप देख पा रहे हैं फिर एक बचा, फिर जीरो लगाएंगे, फिर तीन तिया नौ। यानी कि आप भाग करते हुए चले जा रहे हैं और आप जीवन भर अगर हम इसको भाग करते रहें, पूरा जीवन लगा दें इसको भाग करने में, तभी तब भी आपका ये भाग कभी भी खत्म नहीं होने का, समाप्त नहीं होने का। यानी कि ये इस तरह से थ्री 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 आता रहेगा और आप भाग करते हुए चले जाएंगे। मेरे प्यारे साथियों, अगर आपसे बोला जाए कि भाई थ्री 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 लिखते चले जाओ तो आप पूरा जीवन लगा देंगे, आप थ्री थ्री लिखते रहेंगे, कभी भी समाप्त नहीं होने का। यानी कि हमने अब लिखने का एक तरीका इसको बना लिया कि जो नंबर बार-बार रिपीट हो रहा होगा, बार-बार आ रहा होगा, उसको हमने क्या कर लिया भाई, उसको हम क्या कर लेते हैं, ऐसे करके ऊपर एक बार एक लाइन खींच देते हैं इसके ऊपर, जिसको हम लोग कहते हैं बार। क्योंकि भाई यहाँ पर थ्री थ्री बार बार आ रहा है, यानी हमने थ्री पर बार लगा दिया, इसका मतलब ये थ्री अंक है वो बार बार आ रहा होगा। तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, या फिर इसको ऐसे लिखा जाए या फिर इसको ऐसे लिखा जाए। इसी तरह से मान लो कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैंने बोला आपका वन पॉइंट टू फाइव और सेवन, मैंने तीनों अंकों पे बार लगाया, इसका मतलब यह है two five seven two five seven repeat हो रहा होगा। बहुत आसान तरीके से आप समझ पा रहे होंगे। ऐसे मान लीजिए मैं लिख दिया आपका जीरो पॉइंट टू फाइव। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि भाई टू फाइव टू फाइव जो है आपका बार बार आ रहा है, ऐसे चलता हुआ चला जा रहा है। अब मेरे प्यारे साथियों, ये बात तो आपको समझ में आ गई कि भाई यहाँ पर बार का मतलब क्या होता है, बात क्लियर है। अब सवाल किस तरह के पूछे जाते हैं इस पर हम चर्चा करना चाहेंगे। प्यारे महारथियों, आप यहाँ पर दो प्रश्न लिखे हुए देख पा रहे हैं, एक तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती जो आपका एग्जाम हुआ था उसमें, और ये Uttrakhand TET में पूछा गया था। इसी तरह से और भी बहुत सारे सवाल जो विभिन्न स्टेट टेट या फिर CTET में पूछे जाते रहे हैं। प्यारे महारथियों, कैसे करके सवाल पूछे जाते हैं, जैसे ये सवाल आप देख पा रहे हैं और इसका कहना है का मान बराबर है और इसमें सभी के सभी ऑप्शन आपके दे रखे हैं। ऐसे यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर बराबर है और ऑप्शन दे रखे हैं। तो ऑप्शन देखिए यहाँ पर जितने भी दोनों सवालों में ऑप्शन है, सबके सब ऑप्शन आपके भिन्न के रूप में हैं, यानी फ्रैक्शन के रूप में है। इतनी बात आपको समझ में आ रही है, अगर फ्रैक्शन में सबके सब ऑप्शन है यानी कि हमसे कोई भी आवर्त दशमलव यानी recurring decimal नंबर देके हमसे उसको भिन्न में चेंज कराया जाएगा। बात कुछ क्लियर है? अब आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई हमसे कोई भी आवर्त दशमलव कोई संख्या देकर उसको हमने भिन्न में चेंज करवाया जा रहा होगा। तो मेरे प्यारे साथियों, कैसे करके इनको परिवर्तित करते हैं, हर बात पर हम चर्चा करेंगे। आपको अगर क्लास पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब मेरे प्यारे साथियों देखिए, जो पूछे गए प्रश्न हैं इनको करने से पहले कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से हम समझ लेते हैं कि कैसे करके इनको चेंज करना होता है, राइट? आप बात समझ पा रहे हैं? चलिए तो मेरे प्यारे साथियों, यहां पर हम बात करेंगे तो ये दो तरह का होता है, ध्यान देंगे, या टू टाइप का होता है, जिसमें एक तो हम कह सकते हैं प्योर और दूसरा कह, कह सकते हैं मिक्स्ड। मिक्स्ड कह सकते हैं या मिक्स कह सकते हैं, बात एक ही है। प्योर का मतलब यह है प्यारे महारथियों, एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं। प्योर का मतलब यह है दशमलव के बाद, दशमलव के बाद हर एक अंक पर बार का लगा होना। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल एक लिखा ये, दूसरा एग्जाम्पल टू सेवन एट, तीनों अंकों पर बार लगा है। Two point nine two four eight seven, पांचों के पांचों अंक पर बार लगा है। यानी कि ऐसे के ऐसे सभी आवर्त दशमलव जिनमें दशमलव के बाद हर एक अंक पर आप देख पा रहे हैं बार लगा होता है, तो ऐसे कहलाते हैं प्योर, ठीक है, आवर्त दशमलव या प्योर recurring decimal. बात क्लियर। दूसरा टाइप मेरे प्यारे से महारथियों, उसमें क्या होता है, कुछ अंकों पर बार नहीं लगा होता है और कुछ अंकों पर बार लगा होता है। पॉइंट के बाद देख पा रहे हैं इस पर, यानी तीन पर बार नहीं लगा है, चार पर बार लगा है। ऐसी zero point three nine two, तो नाइन टू पर बार लगा है और थ्री पर बार नहीं लगा है। Two point four two seven two, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फोर टू पर बार नहीं लगा है और सेवन टू पर बार लगा है। यानी कि मेरे प्यारे से महारथियों, हमारा जो recurring decimal होता है वो टू टाइप्स का होता है। पहला टाइप की हम लोग बात करेंगे तो उसमें हर एक दशमलव के बाद हर एक अंक पर बार लगा होता है, और दूसरा जो टाइप होता है उसमें दशमलव के बाद कुछ अंकों पर बार नहीं लगा होता है और कुछ अंकों पर बार लगा होता है। परेशान होने की आवश्यकता कतई नहीं है, क्योंकि मेरे प्यारे साथियों जो आपको पढ़ाया जा रहा है आपके सिलेबस के हिसाब से पढ़ाया जा रहा है, जिससे आपको बिल्कुल भी परेशानी ना हो, किसी भी तरह की आपको समस्या ना आए प्रश्नों को हल करते हुए।
परेशान बिल्कुल नहीं होना है, आपको बस हमारे साथ लगातार जमकर लगे रहना है, मेहनत करते रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को करते रहना है। यकीन मानिए हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ेंगे, हम जो है पूरा का पूरा सिलेबस ज़बरदस्त तरीके से करेंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, अब चलेंगे यहाँ पर कि कैसे करके इनको भिन्न में चेंज करा जाता है। चलिए तो मैं इसको मिटा दूँ, आप जल्दी से इसको नोट कर लिए होंगे। चलो फटाफट से अब देखेंगे कैसे करके इनको भिन्न में चेंज किया जाता है। चलो भाई बहुत बढ़िया। सबसे पहले देखेंगे प्योर जो फॉर्म होती है या प्योर recurring decimal होता है भाई, उनको कैसे करके चेंज करते हैं उस पर हम लोग चर्चा कर लेंगे। चलो मेरे प्यारे साथियों, चलिए जैसे मान लीजिए <clears throat> मैंने बोला कि क्वेश्चन है हमारे पास 0.34 है, ये दोनों पर बार लगा हुआ है दशमलव के बाद, इसको भिन्न में चेंज करना है या भिन्न में परिवर्तित करना है। तो बहुत आसान सी बात, सबसे पहले जो थ्री फोर है उसको ऐसे ही नोट कर लेंगे और अपॉन में जितने अंकों पर बार लगा होता है, जितने अंकों पर बार लगा होता है, तो यहाँ पे ऐसे समझ लो कि बार का मतलब, बार का मतलब हो रहा है नौ से, मतलब जितने अंकों पर बार लगा होगा उतना अपॉन में नौ आ जाएगा। तो एक और दो, दो अंकों पे बार लगा है, इसका मतलब अपॉन में नौ आ जाएगा और पॉइंट हट जाएगा। बात क्लियर है, बहुत आसान सी बात। मैंने आपको डायरेक्ट समझाया, बेसिक न समझा कर, बेसिक से आप वैसे भी समय बहुत ज़्यादा लोगे, तो मैंने डायरेक्ट आपको बता दिया। बहुत ही सिंपल सी बात कि जितने अंकों पर बार लगा है उतना अपॉन में नौ लिख देंगे। दो अंकों पे बार लगा तो दो बार नौ आ गया और यही हमारा क्या हो गया आंसर। है ना आसान? बिल्कुल आसान है। ऐसी मान लो मैंने लिखा 0.36, दो अंकों पे बार लगा है, तो प्यारे से महारथियों ये thirty six upon double nine हो जाएगा। अगर एक दूसरे से कुछ सिंप्लीफाई हो रहा होगा तो सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, या ऐसे बोल दीजिए चार से काट लीजिए, तीन चौक बारह और तीन ग्यारह, तो यहाँ पर चार बटे ग्यारह, तो डायरेक्ट भी आप काट सकते थे, नौ से नौ चौक छत्तीस और नौ ग्यारह निन्यानवे। ऐसी मान लो मेरे प्यारे से महारथियों, मैंने बोला zero point seven two five, तीन अंकों पे बार लगा है, तो seven two five upon triple nine हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा इसका आंसर, यानी सेवन टू फाइव यानी zero point seven two five बार को अगर हम भिन्न में परिवर्तित करेंगे तो सात सौ पच्चीस अपॉन नौ सौ निन्यानवे आ जाएगा। बाकी अगर सिंप्लीफाई होता है किसी नंबर से आंसर और हल दोनों, तो हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इतनी बात सबको समझ में आई होगी। अब मेरे प्यारे साथियों, इसको थोड़ा सा और चेंज करेंगे, आगे बढ़ेंगे। इस ये सब जल्दी से आप नोट कर सकते हैं, सब लोग फटाफट से शॉर्ट स्क्रीन इसका ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी तक मैंने जो आपके एग्जाम्पल डिस्कस करे वो सभी के सभी प्योर थे, और दूसरी बात दशमलव से पहले, दशमलव से पहले कोई भी अंक नहीं था।
या संख्या नहीं थी, ऐसे बोल सकते हैं। जैसे मान लो मैंने बोला थ्री पॉइंट नाइन थ्री है और इस पर इस तरह से बार लगा है, तो आखिरकार ये जो दशमलव से पहले या डेसिमल से पहले जो आपका अंक है या संख्या है, इसका क्या करने वाले हैं उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। क्योंकि आप यहाँ देख पा रहे हैं दशमलव से पहले वन है, यहाँ पर वन है, वन भी हो सकता है, टू भी, कुछ भी हो सकता है। तो इस तरह के सवालों को कैसे करेंगे, बहुत आसान सी बात मेरे प्यारे से महारथियों। जो डेसिमल से पहले है उसको हम प्लस में लिख लेंगे ऐसे करके थ्री प्लस, और बाकी जो दशमलव के बाद है उसको हम जैसे करते हुए चले जा रहे हैं वैसे ही यहाँ पर कर लेंगे। कैसे करके, नाइन थ्री पर बार लगा है, दो अंकों पे बार लगा है तो दो बार नौ लिख लिया और नाइन थ्री लिख लिया और पॉइंट से पहले का ये प्लस में आ गया। या चलो मैं बताऊंगा अभी, या इसको एक तरीका और होता है लिखने का, थ्री प्लस, इसको कैंसिल कर लो, तीन एक तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, यानी कि इकतीस बटे कितना तैंतीस। ठीक है। अब मेरे प्यारे साथियों इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम देखो कैसे लिख सकते हैं। इसको लिखने का तरीका ये भी होता है कि तीन सही इकतीस बटे तैंतीस, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर प्लस का साइन लगा है, तीन प्लस इकतीस बटे तैंतीस लिखा है, यानी कि तीन सही इकतीस बटे तैंतीस है। तो यहाँ पर जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि आपको प्लस साइन लगाने की आवश्यकता नहीं है, इसको आप ऐसे समझ सकते हो प्यारे से महारथियों कि जो पॉइंट से पहले का ई तो ऑलरेडी सही माना जाएगा। ये क्या है आपका, ये आपका सही है भाई, ये आपका सही है, तो सही है तो भाई सही में ही आएगा, यानी कि तीन सही हो जाएगा। जब तीन सही होगा तो बाकी आपका क्या हो जाएगा, तिरानवे बटे निन्यानवे, और ये आपका तीन से तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तो यहाँ पे तीन सही इकतीस बटे तैंतीस हो जाएगा। बात सबको समझ में आ रही है, बिल्कुल आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत ही बढ़िया, शानदार और ज़बरदस्त। यानी कि यहाँ पर आप समझ पाए कि बहुत आसान सी बात, पॉइंट से पहले अगर कुछ लिखा है तो वो सही में रहेगा। अब मेरे प्यारे साथियों जो आए हुए प्रश्न हैं उनको कर लेते हैं, फिर इसके बाद हम मिक्स वाले प्रश्न करेंगे, ठीक है, क्योंकि जो दोनों के दोनों सवाल यहाँ आप बोर्ड पर लिखे हुए देख पा रहे हैं, ये सब के सब प्योर फॉर्म है, यानी पॉइंट के बाद इस पे भी देखो बार लगा है, पॉइंट के बाद दोनों पर बार लगा है। तो मिक्स वाले सवाल बाद में करेंगे, पहले हम प्योर वाले कर लेते हैं। जैसे ये सवाल आपका पूछा गया था तो बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल है, बहुत ज़्यादा आसान सवाल, आप देख सकते हो। मैंने कहा जो पॉइंट का पहले का वो तो सही में रहेगा, वो सही में लिख दिया, बाकी ये थ्री और एक अंक पे बार नौ आ गया, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, यानी कितना हो जाएगा तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन। बात सबको समझ में आई, चार बटे तीन, यानी ऑप्शन नंबर डी एकदम से सही हो जाएगा। बात सबको समझ में आए, एक बार फिर से लिख दूं, ये एक सही एक बटे तीन तो बन रहा है, एक सही एक बटे तीन, और इसकी गुणा होती है तीन एकम तीन और ऊपर जोड़ लेते हैं, तीन एकम तीन आया और तीन और एक चार बटे तीन। कितना आसान सवाल, आप खुद देखो, एक लाइन का सवाल है, आप आसानी से इसको कर पा रहे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको देखिए वन पॉइंट टू सेवन इन दोनों पे बार लगा है तो एक सही सत्ताईस बटे निन्यानवे हो जाएगा, क्योंकि भाई दो अंकों पे बार लगा है। और नौ तिया सत्ताईस और नौ ग्यारह निन्यानवे, यानी कि एक सही तीन बटे ग्यारह बन रहा है। और मेरे प्यारे महारथियों, ग्यारह एकम होता है ग्यारह और तीन होता है चौदह, तो चौदह बटे तेरह, चौदह बटे ग्यारह, सॉरी चौदह बटे ग्यारह आपका आंसर हो जाएगा। बताइए कितना आसान सवाल है, बिल्कुल आसान सवाल है, बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल है, फ्री के नंबर हैं आप कह सकते हो। चलिए तो अब अगर आपके प्योर फॉर्म आएगी, प्योर फॉर्म का मतलब हो गया कि दशमलव के बाद अगर हर एक अंक पे बार लगा है तो आप आसानी से कोई भी सवाल कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर दिक्कत आए तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए बना हुआ है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मेरे प्यारे साथियों, अब ये है कि अब तक इस तरह के सवाल पूछे गए, कोई दिक्कत नहीं है। मिक्स वाले सवाल भी आपसे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है दिन प्रतिदिन पेपर का लेवल चेंज होता है, है ना, प्रश्नों का पूछे जाने का तरीका चेंज होता है, तो इसके लिए हमें तैयार रहना होगा। इसलिए हम उसको पढ़ेंगे, किसको, मिक्स वाले सवाल को पढ़ेंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये आपने ध्यान से नहीं समझे तो फिर आप फंस जाओगे। बहुत आसान है, लेकिन बहुत आसान है, बस समझने की आवश्यकता है। जैसे एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, मैंने एग्जाम्पल लिया, मान लो zero point zero point five seven और इस तरह से। बहुत ही ध्यान से सुनना, कठिन नहीं है, बिल्कुल आसान है। देखो अब ये, अब आपकी कौन सी फॉर्म है, ये ये आपका मिक्स फॉर्म है, मिक्स दशमलव आवर्त है, मिक्स recurring decimal है। तो मेरे प्यारे साथियों कैसे करेंगे, सबसे पहले जो भी आपके पास दशमलव के बाद लिखा है उसको नोट कर लेंगे, माइनस, समझिएगा बहुत आसान है, फाइव सेवन माइनस, जिस पे बार नहीं लगा है उसको कर देते हैं माइनस, जिस पे बार नहीं लगा है उसको कर देते हैं माइनस, और अपॉन जितने पे बार लगा है, जितने अंकों पे बार लगा है उतना नौ लिखते हैं। अभी हमने सीखा है तो एक अंक पे बार लगा एक नौ, जिस पर बार नहीं लगा उतना जीरो। यानी कि यहाँ पे समझ आ रहा है बार का मतलब होता है नौ, और बार का मतलब बार अगर नहीं है, बार नहीं है, इसका मतलब होता है जीरो। बात क्लियर, मज़ा आ जाएगा, निश्चिंत रहिए, बेहतर तरीके से हम लोग सीख पाएंगे। अभी तसल्ली रखिए, अभी एग्जाम्पल्स और समझेंगे। हो सकता है अभी आपके मन में डाउट आ रहे हो कि अगर ऐसा हो, अगर ऐसा हो तो क्या होगा, अगर ऐसा सवाल पूछा जाए तो क्या होगा। हर एक डाउट आपका क्लियर होगा, बस आपको लास्ट तक बने रहना है। बात क्लियर। अब मेरे प्यारे से महारथी इसको आसानी से समझ पा रहे हैं, एक बार फिर से समझ लीजिए। कंप्लीट नंबर हमने नोट कर लिया, कंप्लीट संख्या नोट कर ली। इसके बाद हमने जिस पर बार नहीं लगा उसको माइनस कर देंगे, जिस पर बार लगा उतना जीरो लगा देंगे, एक पे बार तो एक, जिस पे बार लगा उतना नौ लगा देंगे, एक पे बार तो एक नौ, एक पे बार नहीं तो एक जीरो। तो फाइव सेवन में से टू घटाएंगे तो फाइव टू बचेगा और अपॉन में नाइन जीरो, ये कैंसिल हो जाएगा मेरे प्यारे से महारथियों।
दो दूनी चार, दो छंग बारह, ठीक है, दो चौक आठ और दो पंजे दस, तो यानी कि यहाँ से twenty six upon forty five आपका ये हो जा रहा है। कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। जैसे मान लो zero point two five eight है इस तरह से। अब आप देखिएगा इस पे दो अंकों पे बार लगा, तो पहले आप टू फाइव एट लिख लोगे, माइनस किसको करोगे जिस पे बार नहीं लगा यानी माइनस दो होगा, और अपॉन में जितने पे बार लगा है यानी दो अंकों पे बार लगा है तो दो नौ आ जाएगा, और एक अंक पे बार नहीं लगा है तो एक ज़ीरो आ जाएगा। अब आपको कुछ समझ में आ रहा होगा, टू फाइव एट में से दो घटाओगे तो टू फाइव सिक्स बचेगा और अपॉन में नाइन नाइन ज़ीरो बचेगा। बात क्लियर। एक काम कर, दो से कैंसिल कर लेते हैं, चलिए ओके, दो एकम दो, दो दूनी चार और दो अट्ठे सोलह, दो चौक आठ, दो नेम अठारह, दो पंजे दस। क्या और किसी से कुछ कैंसिल होगा भाई? ठीक है, I think अब कैंसिल नहीं होगा। अगर कैंसिल हो जाएगा तो दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, कर लेंगे, ऐसा कोई इशू नहीं है। मैं इसको ऐसे ही यहाँ पर छोड़ दे रहा हूँ, आप चेक कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर कैंसिल हो रहा हो किसी से कर लेंगे, अदरवाइज कैंसिल होगा नहीं। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ तक, बताओ यहाँ तक सभी महारथियों को समझ में आ रहा है। एग्जाम्पल और देखते हैं थोड़ा सा और बेहतर तरीके से आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, फिर आज की क्लास हम लोग एंड करेंगे। ठीक है, ऐसी छोटी छोटी क्लासेस के माध्यम से हम आगे बढ़ते रहेंगे, जिससे आपका पढ़ने में भी दिक्कत ना हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब लंबी क्लास होती है ना तो आप लोग सही से देख नहीं पाते हो, मतलब कंप्लीट क्लास नहीं देख पाते हो, तब तक आपका मन जो है ना, मन हटने लगता है पढ़ने से। चलिए, जैसे मान लो आ, लिखा है three point two five eight ऐसे लिखा है, तो मैंने कहा जो प्लस जो पॉइंट से पहले का होता है तो प्लस में लिखो, या मैंने बोला चाहे प्लस में लिखो, चलो दो अंतर से लिख के ये प्लस में लिख लीजिए टू फाइव एट। मैंने कहा ये तो ऐसी, ये तो सही है तो इसको नहीं छेड़ेंगे, ये तो ऐसी रहेगा। फिर कंप्लीट नंबर माइनस, जिस पे बार नहीं लगा है उसको माइनस करेंगे, अपॉन में जितने पर बार लगा उतना नौ, बार नहीं लगा है दो पर तो दो ज़ीरो। या इसको ऐसे भी लिख लेंगे, ठीक है, इसको ऐसे भी लिख लेंगे तीन सही तीन सही। देखो भाई मैं वही कह रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप प्लस का साइन लगाओ बीच में, ये मैं बता दिया, कई बार हो सकता है ऑप्शन प्लस वाला दे रखा हो, इस तरह से बोले इसका, इसको कैसे लिखेंगे, तो हो सकता है प्लस का साइन लगा हो, हो सकता है सही वाला हो, तो आप जैसा भी ऑप्शन उस हिसाब से अपने आप को एडजस्ट करके सवाल कर लेंगे। तो तीन सही, ठीक, पच्चीस घटाओ तो आठ में से पाँच जाएगा तीन बचेगा, और पाँच में से दो जाएगा तीन बचेगा, और दो सौ तैंतीस अपॉन नौ सौ नब्बे, इसको सॉल्व कर लेंगे, या तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, या तो नौ सौ नब्बे गुणा तीन से करके दो सौ तैंतीस जोड़ के फिर लिख देंगे, या फिर ये भी आपका एग्जाम में ऑप्शन हो सकता है। बात क्लियर हो रही है सभी को। एक एग्जाम्पल और देखिए, छोटा सा एग्जाम्पल, मान लो लिखा है Zero point two five seven और सेवन ये ऐसे लगा है। तो क्या होगा, two five seven seven minus two five और अपॉन में क्या आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा भाई डबल नाइन डबल जीरो। क्यों? क्योंकि डबल नाइन दो बार, दो पे बार लगा तो दो बार नौ, दो पे बार नहीं लगा तो ये इस तरह से। तो सात में से पाँच जाएगा दो, सात में से दो जाएगा पाँच और ये पच्चीस बावन अपॉन नाइन नाइन डबल जीरो। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, दो से कैंसिल कर लेंगे, जैसा भी हो चार से कैंसिल कर लेंगे, अपने हिसाब से इसको कैंसिल कर लेंगे, चाहे तो कैंसिल कर ही दे रहा हूँ मैं। चार छंग चौबीस, एक बचा, चार तीन बारह, चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है, चार दूनी आठ, एक बचा, चार चौक सोलह, कितने बचे भाई, सोलह तीन बचा, चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंजे बीस। तो इस तरह से ये छः सौ अड़तीस बटे आपका हो जाएगा दो चार सात पाँच, इस तरह से हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सबको समझ में आ रही है। कई बार मेरे प्यारे साथियों इस तरह का सवाल, ये सवाल जो है आपका UPTET में तो नहीं पूछा गया, लेकिन ये किस और किसी एग्जाम का सवाल है जो डिस्कस करने जा रहा हूँ, अच्छा सवाल है और इससे आपको सीखने को मिलेगा। फिर हम आज की क्लास को एंड करेंगे। जैसे मान लो प्यारे साथियों इस तरह से one two three one two three one two three ऐसे करके बार लगा हुआ है। तो देखो इसको आप समझ पा रहे हो, वैसे तो क्या है ये आपको लग रहा हो कि ये मिक्स, मिक्स, आ, recurring decimal है, मिक्स वाला रूप है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो मिक्स वाले से सॉल्व करोगे तब भी सॉल्व हो जाएगा। मतलब क्या है, पहले कंप्लीट उतारोगे, माइनस करोगे one two three one two three, upon में क्या करोगे, तीन बार नौ लिखोगे और छः बार जीरो लगाओगे, तब भी आपका सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मेरे प्यारे साथियों one two three one two three one two three ही रिपीट हो रहा है बार बार, तो हम इसको क्या ऐसे नहीं लिख सकते, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं। बार हमने यहाँ पे लगा दिया, हमने यहाँ ना लगा के बाद में यहाँ पे बार लगा दिया, फर्क क्या पड़ रहा है। एक चाहे तो वन टू थ्री और लिख दो, उस पर बार लगा दो। मतलब क्या है, आप पहचान पा रहे हैं कि one two three one two three जब बार बार आ रहा है तो क्यों ना हम यहीं पे बार लगा दें। अब यानी कि इसको आसानी से कर पाओगे, one two three upon triple nine आपका हो जाएगा। तीन अंकों पे बार लगा है, तीन चौक बारह, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, इस तरह से बन जाएगा। तो forty one upon triple three ये आपका आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे साथी, छोटा सी क्लास, छोटे सा टॉपिक में हर एक बात आपको समझ में आई है ना, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, हर एक वीडियो पर, हर एक क्लास पर आपका कमेंट आना आवश्यक है, क्योंकि आपके कमेंट ही हमें प्रोत्साहित करते हैं और बेहतर तरीके से पढ़ाने में। तो मेरे प्यारे साथियों, मिलते हैं अगली क्लास में। सभी साथियों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।